शिवम या अंजली कौन होगा पहला फाइनलिस्ट शिवम और अंजली के बीच पहला फाइनलिस्ट बनने के लिए अत्याचारी अरीना में होगा मुकाबला रियालिटी शो लोक अप में पहला फाइनलिस्ट कौन बनने वाला है दरशक और फैन्स भी जानने के लिए उच्छ सुख है दरसल जेल में मौजूद मुनवर, अली, शाइशा, पूनम, पायल और आजमा टिकेट टू फिनाले की रेस से बाहर हो चुके हैं और सिर्फ अंजली और शिवम इस रेस में बने हुए हैं और इन्ही दोनों के बीच में अत्याचारी अरीना में आमने सामने का मुकाबला होने वाला है और इस मुकाबले में जेल में मौजूद बाकी कंटेस्टेंट्स अपनी पसंद के मुताबिक शिवम या अंजली को सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे टिकेट टू फिनाले की रेस में आखिरी दो बचे सदस्य अंजली और शिवम के रूप में सामने आये हैं और इन ही दोनों के बीच अत्याचारी अरीना में मुकाबला होने वाला है ये मुकाबला क्या होगा ये आने वाले वक्त में ही पता चल पाएगा जो भी अत्याचारी अरीना में हुए टास्क के दोरान जीत हासिल करेगा वो लॉक अप सीजन वन का पहला फाइनलिस्ट बन जाएगा तो ऐसे में अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि शिवम और अंजली में से कौन बनता है पहला फाइनलिस्ट आपको बता दे कि लॉक अप में इस समय खेल इंट्रेस्टिंग मोड पर आ गया है और सभी इंडिविजुल खेल दिखाने की कोशिश में लगे हुए हैं दोस्तियां टूट रही हैं लोग एक दूसरे से नाराज हो रहे हैं एक दूसरे पर चीटिंग करने दोखा देने और गर्डारी करने का आरोब भी लगाया जा रहा है आपको बता दे कि अंजली ने जिस तरह से शायशा के साथ मिलकर मुनवर के खिलाफ प्लोटिंग की थी मुनवर का दिल टूट चुका है मुनवर अंजली को दोके बाज बता रहे हैं वहीं मुनवर के फैंस ने अंजली को लोकाउट करने की मांग भी की है फिर भी अगर अंजली फाइनलिस्ट बन जाती है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अंजली जिसे अब तक ये कहा जा रहा था कि वो मुनवर के सारे गेम में आगे बढ़ रही है अंजली ने बेहदी स्मार्ट गेम दिखाया है टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुंचाएं